Hello friends, this is Prerna Dubey and welcome to my channel Stitching Professor. तो आप सभी मेरे थंबनेल को देखकर बहुत ज़्यादा उत्सुक हैं कि आखिर है क्या इस प्रोफेसर की पोटली में। तो जानने के लिए जाना होगा हमें हमारी क्लास में। तो चलिए स्टार्ट करते हैं अपनी क्लास।
आप सभी ने मेरे थंबनेल में देखा होगा कि पोटली प्रोफेसर की, तो क्या है इस पोटली में, जानने के लिए हमें इसे खोलना पड़ेगा। तो देखिए प्रोफेसर की पोटली ओपन हो चुकी है। तो इसमें वो तमाम चीज़ें हैं जो हमें स्टिचिंग के लिए बहुत ज़रूरी होती हैं। सबसे पहले नंबर आता है हमारे पेपर बकरम का। इसे चिपका के यूज़ किया जाता है, कैसे करते हैं वो भी मैं आपको आगे बताऊंगी। सेकंड नंबर है हमारे नॉर्मल बकरम का। तो ये सलवार के पाँचे, कॉलर वगैरह में यूज़ किया जाता है। ये है केन केन। तो केन केन भी दो तीन तरह की आती है, जैसे ये बड़े होल की है, ये बारीक होल की है और भी इससे इन दोनों के बीच की भी केन केन आती है। ये है नायलॉन का थ्रेड जो कि पीकू वगैरह करने में काम आता है। अब नंबर आता है हमारे हुक बटन का। तो आपको इस तरह से बॉक्स ही लेना चाहिए क्योंकि ये आपको रीजनेबल पड़ेगा। नंबर आता है जिप का। तो देखिए जिप के भी बहुत से टाइप भी होते हैं और बहुत से साइज़ भी होते हैं, तो आपको हर टाइप की हर साइज़ की जिप अपने पास में रखनी चाहिए। ये है हमारी निडल और ये है हमारे सीज़र। तो आपको इतनी टाइप की सीज़र तो मैक्सिमम रखना ही चाहिए। ये होता है कटर जो कि नेक पे बारीक जो कोने वगैरह होते हैं उसे निकालने के काम आता है। और ये सबसे छोटी सीज़र, ये सीज़र कच्चा वगैरह खोलने के काम आती है। और एक है ये सीज़र, सबसे मेन सीज़र होती है हमारी ये बड़ी वाली जो कपड़े कटिंग के काम आती है। ये है पैड। तो देखिए पैड भी दो तीन तरह के आते हैं और इनके हर साइज़ मार्केट में अवेलेबल रहते हैं। आप अपने रिक्वायरमेंट के हिसाब से इन्हें लाके रख सकते हैं। तो इसकी भी क्वालिटी होती है, कुछ पैड मोटे होते हैं, कुछ पैड पतले होते हैं। अभी मैं वो भी आपको डिटेल में समझाती हूँ। तो ये देखिए ये मोटे वाले पैड हैं, ये उससे थोड़े पतले पैड हैं और ये बहुत ज़्यादा पतले हैं, हर साइज़ में मिलते हैं। ये ब्लाउज़, गाउन, सूट वगैरह में लगाए जाते हैं। किस तरह से लगाना है इस ये भी मैं आपको आगे बताऊंगी। तो ये हो गए हमारे पैड। अब है ये डोरी। तो आप कितनी मैचिंग की डोरी परचेज करके रखेंगे उससे बेहतर होता है कि इस तरह का ये मोटा थ्रेड आता है, इसे हम पाइपिंग डोरी कहते हैं। तो आप जिस कलर के कपड़े की स्टिचिंग कर रहे हैं उस कलर की पाइपिंग आप इससे बना सकते हैं। ये है चौक का बॉक्स। तो ये भी आपको थोक में ही लेके रखना चाहिए क्योंकि जो इसका सिंगल पीस होता है वो हमें महंगा पड़ता है, बॉक्स हमें रीजनेबल पड़ता है, इसलिए हमें बॉक्स ही लेके रखना चाहिए। ये है हमारे इलास्टिक। तो देखिए तीन चार तरह के इलास्टिक भी आते हैं, तो ये भी आपको लेके रखने चाहिए। ये है गोल इलास्टिक।
आप देख रहे हैं ये बहुत सॉफ्ट होता है और ये पतला वाला इलास्टिक है जो कि मास्क वगैरह और बच्चों के कपड़े में काम आता है। ये है एक इंची इलास्टिक। इलास्टिक के भी हर साइज़ आते हैं, दो इंची, चार इंची। अब ये है स्क्रू ड्राइवर। ये आपके टूल बॉक्स में होना बहुत ज़रूरी है क्योंकि मशीन में कुछ भी प्रॉब्लम होती है इसके बिना वो प्रॉब्लम सॉल्व नहीं हो सकती। ये दोनों साइड से यूज़ किया जाता है। इस टाइप के मैं दो तीन वीडियो अपलोड कर चुकी हूँ, उसके लिंक मैं इसके डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगी। तो देखिए ये है इंची टेप और ये है शो बटन। तो शो बटन भी आपको बहुत सारी तरह तरह की डिज़ाइन की लेके रखनी चाहिए। फिर नंबर आता है डोरी का। तो डोरी भी मैं आपको तीन तरह की दिखा रही हूँ। ये नॉर्मल डोरी है और इससे थोड़ी सी मोटी आती है ये वाली डोरी। और एक और डोरी दिखाऊंगी मैं आपको जो हम मोड़ के बनाते हैं, वो किस तरह से बनाते हैं उसका वीडियो भी मैं जल्दी अपलोड कर दूंगी। तो ये है हमारी तीन तरह की डोरी और ये है गोटा पट्टी। तो गोटा पट्टी का यूज़ करके मैंने बहुत सारे आपको डिज़ाइन बनाना सिखाए हैं, उन सभी के लिंक मैं इसके डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगी। तो गोटा भी एक पतला गोटा आता है और एक ही मोटा गोटा आता है, तो आप अपनी रिक्वायरमेंट के हिसाब से थोड़े-थोड़े दोनों के पीस रख लीजिए। फिर ये इस तरह से बहुत सारी लेसेस भी हमें हमारे पास में रखनी चाहिए क्योंकि कस्टमर की कब क्या डिमांड हो हमें नहीं पता। यदि आप किसी विषय पे वीडियो चाहते हैं तो comment करके बताइए, मैं आपके विषय पर भी जल्दी से जल्दी वीडियो अपलोड करने की कोशिश करूंगी। मेरे किसी भी वीडियो को देखते समय उसके डिस्क्रिप्शन बॉक्स को देखना नहीं भूलना है। मेरे लास्ट वीडियो का सही आंसर दिया था सोनाली सिंघई जी ने। Thank you Sonali जी कि आप Stitching Professor को इतने अच्छे से फॉलो कर रही हैं। अब नंबर आता है तिकोनी लेस का। तो ये भी बहुत ज़्यादा ट्रेंड में चल रही है। इसकी डिज़ाइन नेक पे और स्लीव्स पे दी जाती है। इससे बहुत सुंदर लुक आता है। हर क्लाइंट की डिमांड होती है कि इस लेस का यूज़ उनकी ड्रेस में किया जाए। तो देखिए ये हुई डोरी और तिकोनी लेस। अब आता है नंबर रेशम की लेस का। तो आपके पास में थोड़ी सी रेशम की लेस भी होना चाहिए। वीडियो को स्किप करके नहीं देखना है और सब्सक्राइब करना है मेरे चैनल Stitching Professor को। बेल आइकन को प्रेस करना है ताकि आपको मेरे हर वीडियो की नोटिफिकेशन मिलती रहे, क्योंकि प्रोफेसर आपके लिए बहुत मेहनत करके बहुत अच्छे अच्छे वीडियो लेकर आती हैं। वीडियो कैसा लगा फटाफट से comment करके बताइए, क्योंकि मैं वेट करती हूँ आपके कमेंट्स का।
तो अभी आपने देखा कि मैंने आपको प्रोफेसर की पोटली की सारी चीजें दिखाई हैं। स्टिचिंग को आप अपनी हॉबी बनाएं या अपना बिजनेस, सबसे इम्पोर्टेंट चीज है कि आपके पास होनी चाहिए ये पोटली, यानी कि इस पोटली का सारा सामान। इसमें वही चीजें हैं जो हमें स्टिचिंग के लिए जरूरी होती हैं। वीडियो पसंद आए तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और बनना है स्टिचिंग में प्रोफेसर तो सब्सक्राइब कीजिए Stitching Professor. तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में एक नई क्लास के साथ।